Hey there, I hope आप सब स्वस्थ हैं, मस्त हैं और अपनी लाइफ को खूब एंजॉय कर रहे हैं। आज हम अपनी न्यू सीरीज़ की शुरुआत करने जा रहे हैं जिसमें हम Forensic science से रिलेटेड टॉपिक्स कवर करेंगे। इंट्रोडक्शन टू Forensic science की आखिर Forensic science होता क्या है, इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी, और historical perspective and famous contributors की किन किन साइंटिस्ट ने, किन किन फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स ने क्या क्या कंट्रीब्यूशन दिया इस फील्ड में। Forensic actually Latin word forensis से बना हुआ है, जिसका मतलब होता है belonging to court of justice, यानी कि क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम का जो पार्ट होता है। तो इन शॉर्ट Forensic science वो ब्रांच ऑफ साइंस होती है जिसमें हम with the help of application of science criminal cases को सॉल्व करते हैं। मतलब इसमें ओवरऑल सारे जितने भी सब्जेक्ट्स इंक्लूड हो जाएंगे। फिज़िक्स हो गया, जियोलॉजी हो गया, कंप्यूटर साइंस हो गया, बायो, केमिस्ट्री, एवरीथिंग, और ये सब कुछ मिलाकर कहा जाता है Forensic science. यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक और लंबा सा डेफिनेशन दिया हुआ है which says कि the application of science to the criminal and civil laws that are enforced in criminal justice system, which is also an appropriate definition for the forensic science. चलिए अब चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की ओर, जो है हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव और नीड ऑफ Forensic science की आखिर क्यों हमें Forensic science की ज़रूरत पड़ी। तो जैसे जैसे ज़माना मॉडर्न होता गया, क्राइम करने के तरीके भी बदलते गए। जैसे कि नाइन्टीज़ की बात करें तो उस समय साइबर क्राइम्स नहीं होते थे, परंतु अभी साइबर क्राइम्स होने लगे हैं। तो इसी के साथ साथ लॉ एनफोर्समेंट में भी चेंजेस आते गए। पहले साइबर लॉज नहीं होते थे, लेकिन अब जब कंप्यूटर का एरा आया तब तो साइबर लॉज बनने लग गए। तो वो जो एज ओल्ड मॉडर्न इंट्रोगेशन का मेथड था, it was no longer reliable, क्योंकि कभी-कभी थर्ड डिग्री टॉर्चर की वजह से एक्चुअल में क्रिमिनल्स की डेथ भी हो जाती थी। और मोस्ट ऑफ द टाइम तो ऐसा होता था कि टॉर्चर के डर से जो एक्चुअल में क्रिमिनल नहीं होता था वो भी क्राइम कबूल कर देता था। तो Forensic science के डेवलपमेंट ने लॉ एनफोर्समेंट के लिए एक इम्पॉर्टेंट टूल का काम किया, जिसकी मदद से हम मोर अप्रोप्रिएटली एक क्राइम को डिटेक्ट कर सकते हैं और एक्यूरेट रिजल्ट भी पा सकते हैं। साथ ही साथ क्राइम को कम करने के भी बहुत सारे मेथड्स निकाले जा सकते हैं। Forensic science के डेवलपमेंट में एक बहुत बड़ा हाथ सर आर्थर कैनन डॉयल का भी है। अब कौन थे सर आर्थर? जी हाँ, ये famous fictional character Sherlock Holmes के जनक हैं।
And he popularized the modern crime detection method with the help of some scientific techniques. इन्होंने अपनी फेमस सीरीज शेरलॉक होम्स में serology, fingerprinting, firearm identification ऐसी बहुत सी क्राइम डिटेक्शन साइंटिफिक मेथडोलॉजी दिखा चुकी थी, जो उस टाइम तो रियल लाइफ में यूज़ भी नहीं होती थी। तो आप समझ सकते हैं कि एक फ्रिक्शनल कैरेक्टर का इम्पैक्ट हमारी लाइफ में कितना बड़ा हो सकता है। अब बात करते हैं फेमस कंट्रीब्यूटर्स के बारे में कि आखिर Forensic science के फील्ड में किन किन साइंटिस्ट ने, किन किन महान लोगों ने क्या क्या कंट्रीब्यूशन किया था। इस लिस्ट में सबसे पहला नाम आता है मैथ्यू ऑरफाइला का। इन्हें फादर ऑफ मॉडर्न टॉक्सिकोलॉजी भी कहा जाता है। अब भाई टॉक्सिकोलॉजी क्या है ये तो हम आगे की स्लाइड्स में जानेंगे। अब बात करें इनके कंट्रीब्यूशन की तो इन्होंने first time poison detection methods के बारे में पता लगाया था कि आखिर पॉइजन जो होता है उसका केमिकल एनालिसिस क्या होता है, कौन सा जहर दिया गया है, कितनी मात्रा में दिया गया है, इस जहर का क्या इफ़ेक्ट होता है एनिमल्स पे, ये सब कुछ अगर आज हम पता लगा पा रहे हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ इन्हीं के कंट्रीब्यूशन की वजह से। अब इसी जंक्चर में अगला नाम आता है सर अल्फोंसी बर्टिलॉन का। इन्हें फादर ऑफ क्रिमिनल आइडेंटिफिकेशन भी कहा जाता है। इनसे ज़्यादा पर्सनल आइडेंटिफिकेशन में किसी और का कंट्रीब्यूशन नहीं रहा है। इन्होंने जो टेक्निक बताई थी वो आज भी दुनिया के कई हिस्सों में फॉलो की जाती है, though it is replaced by fingerprint identification. इनकी टेक्निक का नाम था एंथ्रोपोमेट्री। अब एंथ्रोपोमेट्री में क्या होता है, so let me tell you. इसमें बॉडी मेजरमेंट्स लिए जाते हैं, जैसे कि एक उंगली से दूसरी उंगली का डिस्टेंस कितना है, किसी के हाथ का डिस्टेंस कितना है, पैरों का डिस्टेंस कितना है, एक बड़ी उंगली से लेकर दूसरी बड़ी उंगली का डिस्टेंस। इस तरह से क्रिमिनल की आइडेंटिफिकेशन का मेथड अल्फोंसे बर्टिलॉन ने इंट्रोड्यूस किया था। अब बात करते हैं एडमंड लोकार्ड की। बिना एडमंड लोकार्ड के जिक्र के तो Forensic science की पूरी की पूरी हिस्ट्री ही अधूरी है। उन्होंने लोकार्ड्स एक्सचेंज प्रिंसिपल दिया था। अब लोकार्ड एक्सचेंज प्रिंसिपल क्या है ये तो हम उस वीडियो में डिस्कस करेंगे जिसमें मैं Forensic science के सारे प्रिंसिपल्स एक्सप्लेन करूंगी। उनमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ये एक्सचेंज प्रिंसिपल भी होता है। लोकार्ड के ज़माने में उतने मॉडर्न इक्विपमेंट्स अवेलेबल नहीं थे। उन्होंने बस एक पुराने से माइक्रोस्कोप और एक स्पेक्ट्रोमीटर के बेसिस पे अपनी पूरी रिसर्च कैरी की और उनके इसी हार्डवर्क और डेडिकेशन की वजह से उन्हें फाउंडर और डायरेक्टर भी माना जाता है इंस्टीट्यूट ऑफ क्रिमिनलिस्टिक्स का। अगला नाम आता है केल्विन गोडार्ड का। अगर आज हम ये पता लगाने में सक्षम हैं कि ये पर्टिकुलर बुलेट किसके गन से फायर की गई है तो ये सिर्फ और सिर्फ केल्विन गोडार्ड की मदद से। वे यूएस आर्मी में कर्नल थे।
चूँकि वो आर्मी में थे तो फायर आर्म्स से उनका नाता होना तो एक आम सी बात है। गोडार्ड की वजह से हमने कंपैरिजन माइक्रोस्कोप को एज एन टूल यूज़ करना जाना, जिसकी वजह से हम किसी भी मॉडर्न फायर आर्म्स यानी कि कोई भी हथियार, गन हो या फिर किसी भी तरह की राइफल्स हो, इन सबको कंपेयर कर सकते थे और इसका एक इफ़ेक्टिव यूज़ आज भी Forensic science में होता है। बात करते हैं डॉक्टर लियोनी लाटेस की। वे प्रोफेसर थे इंस्टीट्यूट ऑफ Forensic medicine के एक इटली की यूनिवर्सिटी में। आप सबको पता होगा डॉक्टर कार्ल लैंडस्टीनर ने A B O blood group की खोज की थी। अलग-अलग ब्लड ग्रुप्स होते हैं अलग-अलग पर्सन के, कोई ए पॉजिटिव, कोई बी पॉजिटिव, कोई ए नेगेटिव, कोई A B positive, O negative, O positive and much more stuffs like that. तो लियोनी लाटेज ने इसी एक रिसर्च का, इसी एक ब्लड ग्रुप कैटेगराइजेशन का यूज़ करते हुए बहुत ही इम्पॉर्टेंट खोज की Forensic science के फील्ड में, जो आज भी बहुत ही मददगार साबित होती है। उन्होंने किसी भी ड्राई ब्लड स्टेन के ब्लड ग्रुप को खोजने की टेक्निक निकाल ली। अब ये ड्राई ब्लड स्टेन क्या होता है, तो आपने देखा होगा कि किसी भी विक्टिम के कपड़े पर या फिर कहीं भी अगर खून सूख जाता है तो उसका ब्लड ग्रुप पता करना उतना आसान नहीं हो सकता जितना कि एक गीले खून का होता है। तो यही टेक्निक बस लियोनी लाटेज ने खोज निकाली और बना दिया हमारे Forensic science के रिसर्च एंड डेवलपमेंट को और भी आसान।